हेलो एवरीवन, आज today's topic is INDIFFERENCE CURVE। Hindi में इसको कहते हैं अनधिमान वक्र या तटस्थता वक्र। ठीक है, INDIFFERENCE CURVE जो है ये हमारा ऑर्डिनल यूटिलिटी को मेजर करने के लिए यूज़ होता है। ऑर्डिनल यूटिलिटी जो है वो हमें दिया था हिक्स ने। ठीक है, इसमें क्या होता है कि हम जो भी यूटिलिटी है, जो भी हमारी उपयोगिता है, उसको हम नंबर्स में ना मेजर करके हम उसको रैंक्स दे देते हैं, हम उसको एक क्रम में जो है उसको मेजर कर सकते हैं। ठीक है, तो हम उसको नंबर्स के टर्म्स में नहीं मेजर करते, सिर्फ हम उसको रैंक देते हैं कि एक कमोडिटी से हमें ज़्यादा यूटिलिटी डिराइव हो रही है और दूसरी कमोडिटी, कमोडिटी से उसके कंपेरेटिवली कम जो है यूटिलिटी डिराइव हो रही है। ठीक है, तो INDIFFERENCE CURVE बेसिकली क्या है? It is the curve which shows different combination of two commodities. ठीक है, अगर हम ये मान के चल रहे हैं कि जो कंज्यूमर है वो दो कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहा है, तो डिफरेंट कॉम्बिनेशन को शो करेगा वो दो कमोडिटीज़ के, जो कि कंज्यूमर को सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन जो है वो प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, विच प्रोवाइड्स या which offers the same level of satisfaction to the consumer, कि कंज्यूमर जो है वो उन कॉम्बिनेशंस को अगर चूज़ करता है तो उसके लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन में कोई भी चेंज नहीं आएगा, उसके इक्विलिब्रियम में कोई चेंज नहीं आएगा। ठीक है, अनधिमान वक्र दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों को प्रकट करता है जो उपभोक्ता को संतुष्टि का समान स्तर प्रदान करते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर हम ले लें कि डिफरेंट कॉम्बिनेशन हमने बनाए ए बी सी डी, जिसमें हमने एक्स कमोडिटी की कुछ क्वांटिटीज़ ली हैं और कुछ वाई कमोडिटी की क्वांटिटी ली है। ठीक है, तो अगर कॉम्बिनेशन ए की हम बात करते हैं तो ए कॉम्बिनेशन के अंदर जो कंज्यूमर है वो एक्स की वन यूनिट का कंजम्पशन कर रहा है और वाई की ट्वेल्व यूनिट्स का कंजम्पशन कर रहा है। तो जो सेटिस्फैक्शन उसको ए कॉम्बिनेशन से मिल रहा है वही सेटिस्फैक्शन उसको बी कॉम्बिनेशन से मिलेगा, वही सेटिस्फैक्शन उसको सी कॉम्बिनेशन से मिलेगा और वही सेटिस्फैक्शन उसको डी कॉम्बिनेशन में मिलेगा। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें टेबल के अंदर तो इसमें जो यूनिट ऑफ एक्स है फर्स्ट कॉम्बिनेशन में वो कम है और यूनिट ऑफ वाई ज़्यादा है। सेकेंड कॉम्बिनेशन में हमने यूनिट ऑफ एक्स को थोड़ा बढ़ाया है और यूनिट ऑफ वाई को थोड़ा कम किया है। ऐसे ही अगर डी कॉम्बिनेशन की बात करें तो उसमें यूनिट ऑफ एक्स ए के कंपेरेटिवली ज़्यादा है और यूनिट ऑफ वाई जो है वो ए के कंपेरेटिवली बहुत कम है। ठीक है, लेकिन ये सारे ही कॉम्बिनेशंस जो हैं, चाहे कंज्यूमर ए को चूज़ करे, चाहे बी को, चाहे सी या डी, ये सारे ही कॉम्बिनेशंस जो हैं वो कंज्यूमर को इक्वल लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन जो है वो प्रोवाइड करेंगे। अब कंज्यूमर कौन सा कॉम्बिनेशन चूज़ करेगा ये डिपेंड करेगा कंज्यूमर की प्रेफरेंस पे कि उसको गुड एक्स को ज़्यादा कंजम्पशन करना है या गुड वाई का ज़्यादा कंजम्पशन करना है। तो इसको अगर हम ग्राफिकली देखें तो हमने एक्स एक्सिस पे लिया है यूनिट ऑफ एक्स, ठीक है, और वाई एक्सिस पे लिया है हमने यूनिट्स ऑफ वाई गुड, ठीक है। तो पहला कॉम्बिनेशन हमारा है ए, जिसमें वन यूनिट ऑफ एक्स की है और ट्वेल्व यूनिट्स ऑफ वाई की है। दूसरा कॉम्बिनेशन बी, जिसमें टू यूनिट्स एक्स की है और एट यूनिट्स वाई की है। तीसरा combination C, three units of X and five units of good Y, and D, four units of good X and three units of good Y. INDIFFERENCE CURVE जो है वो कॉन्वेक्स टू ओरिजिन होता है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो एम आर एस है, मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन, ये हमेशा डिक्रीजिंग होती है, ठीक है। ये हम बाद में इसकी जो प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे तब ज़्यादा डिटेलिंग में पढ़ेंगे इस चीज़ को। अभी के लिए इतना समझना काफ़ी है कि INDIFFERENCE CURVE, एक INDIFFERENCE CURVE पे जितने भी कॉम्बिनेशंस होंगे वो सभी कॉम्बिनेशन कंज्यूमर को equal level of satisfaction provide करेंगे। यानी कि इस पूरे INDIFFERENCE CURVE के ऊपर कंज्यूमर कोई भी कॉम्बिनेशन ऑफ गुड एक्स या गुड वाई चूज़ करता है तो उसका जो लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन होगा वो डिक्रीज नहीं होगा, यानी कि जो उसका संतुष्टि का स्तर है वो ह-, पूरे INDIFFERENCE CURVE पे, पूरे अनधिमान वक्र, वक्र पर बराबर रहेगा, समान रहेगा, उसमें कोई भी बदलाव नहीं आएगा, ठीक है। तो ये था INDIFFERENCE CURVE। इसके बाद हम इसकी प्रॉपर्टीज़ को समझेंगे।